Rajasthan में मानसून का प्रकोप जारी है और आपको बता दें जयपुर से लेकर जैसलमेर तक इंद्रदेव मेहरबान है। भारी बारिश की वजह से नदियों का जलस्तर बढ़ गया है, जिससे बाढ़ की स्थिति भी पैदा हो गई है। कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात बनने से जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुका है। भारी बारिश के कारण जयपुर, बूंदी, अजमेर, धौलपुर, भरतपुर और करौली समेत कई इलाकों में अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया है। कई जिलों में स्कूलों की छुट्टी भी घोषित कर दी गई है। साथ ही मौसम विभाग ने चौदह सितंबर तक बारिश का दौर जारी रहने की संभावना जताई है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर सड़कें पूरी तरह से तालाब में तब्दील हो चुकी हैं और लोगों का जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुका है। लोगों को भारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है और एक और तो लोगों को गर्मी से राहत मिली है, लेकिन दूसरी ओर ये तस्वीरें आप देख सकते हैं जहां पर सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं और कहीं ना कहीं ये बारिश लोगों के लिए आफत बनकर बरस रही है। तो कई इलाकों में जलभराव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तो बारिश का तांडव देखने को मिल रहा है। नदी नाले उफान पर हैं, जिसके चलते लोग अपने घरों में कैद होने को मजबूर हो गए हैं। तो वहीं कई जगहों पर लोगों के घुटनों तक पानी पहुंच गया है और साथ ही जो बड़े-बड़े दावे प्रशासन की ओर से किए जाते हैं और कुछ ही देर की बारिश इन सभी दावों की पोल खोल कर रख देती है। ये तस्वीरें साफ बयां कर रही हैं, जहां पर जल का तांडव देखने को मिला और पानी के तांडव से पूरा Rajasthan इस वक्त जूझ रहा है। तो नदी नाले उफान पर हैं, सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं, जलभराव की स्थिति पैदा हो गई है, बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है और लोगों को भी घरों में कैद होना पड़ रहा है। भारी परेशानियों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं जहां पर एक और तो बारिश से लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है, लेकिन दूसरी ओर ये तस्वीरें जहां पर कई इलाकों में जलभराव की स्थिति पैदा हो गई है, सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं। चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए Rajasthan के प्रमुख जिलों का मानसून मीटर बताते हैं कि किस जिले में अब तक कहां कितनी बारिश हुई है और कितनी बारिश होनी थी। तो ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं जहां पर Rajasthan के प्रमुख जिलों का मानसून मीटर आपके स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। जहां पर अगर बात जयपुर की करें तो यहां पर जयपुर में अब तक बारिश नौ सौ बावन दशमलव एक मीटर हो चुकी है और बारिश जो है वो हम आपको बता रहे हैं। जोधपुर में चार सौ निन्यानवे दशमलव तीन सेंटीमीटर यहाँ पर बारिश हुई है। तो Rajasthan के प्रमुख जिलों का ये मानसून मीटर आपको बता रहे हैं। और साथ ही बीकानेर में चार सौ बाईस दशमलव चार सेंटीमीटर बारिश हुई है। सीकर की अगर बात करें 614 सेंटीमीटर यहाँ पर बारिश देखने को मिली है। तो वहीं आपको बता दें पूरा Rajasthan इस वक्त बाढ़ की स्थिति झेलने को मजबूर है, लोग अपने घरों में कैद होने को मजबूर हैं और ये आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं कि कहां पर कितनी बारिश हुई है, कितना जलभराव हुआ है। तो बात अगर अलवर की करें तो नौ सौ पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर यहाँ पर बारिश हुई है और बारिश होने की संभावना अलवर में पाँच सौ दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर थी। तो आपको बता दें कि सतहत्तर फीसदी ज्यादा बारिश हुई है। नागौर की अगर बात करें तो आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं, जहां पर Rajasthan के प्रमुख जिलों में मानसून का ये मीटर इस वक्त आप देख सकते हैं। तो जयपुर में नौ सौ बावन दशमलव एक सेंटीमीटर बारिश अब तक हो चुकी है और बारिश की संभावना चार सौ पचानवे दशमलव चार सेंटीमीटर जताई जा रही थी, यानी कि बानवे प्रतिशत ज्यादा बारिश जयपुर में हुई है। अजमेर की अगर बात करें तो 860 सेंटीमीटर यहाँ पर बारिश हुई है और जो बारिश होने की संभावना थी वो चार सौ इकतीस दशमलव छह सेंटीमीटर थी, यानी कि सतासी फीसदी ज्यादा अजमेर में बारिश हुई है। तो ये ग्राफिक्स के जरिए आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। तो चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए Rajasthan के प्रमुख बांधों की स्थिति बताते हैं कि प्रदेश में किस बांध में पानी की कितनी आवक हुई है, कौन सा बांध कितना भरा हुआ है और कितना खाली है। तो ये ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं। बात अगर राणा प्रताप सागर बांध की करें जो कि कोटा में स्थित है, बांध का गेज तीन सौ बावन दशमलव सात सात मीटर है और वर्तमान गेज की अगर बात करें तो तीन सौ इक्यावन दशमलव आठ चार मीटर है। Rajasthan के प्रमुख बांधों की स्थिति आप इस वक्त देख सकते हैं। कोटा बैराज की बात करें जो कोटा में ही स्थित है, बांध का गेज दो सौ साठ दशमलव दो नौ मीटर है और साथ ही दो सौ उनसठ दशमलव आठ चार मीटर है। तो वहीं जवाहर सागर जो कि कोटा में ही स्थित है, दो सौ अट्ठानवे दशमलव सात मीटर है बांध का गेज और वर्तमान गेज की अगर बात करें तो दो सौ छियानवे दशमलव छह तीन मीटर वर्तमान में गेज है। और वहीं माही बजाज सागर जो कि बांसवाड़ा में ये बांध स्थित है, उसके बांध का गेज दो सौ इक्यासी दशमलव पांच मीटर है और वर्तमान गेज दो सौ अस्सी दशमलव सात पांच मीटर है। तो वहीं बीसलपुर जो कि टोंक में ये बांध स्थित है, उसके बांध का गेज की अगर बात करें तो तीन सौ पंद्रह दशमलव पांच मीटर बांध का गेज है और वर्तमान में गेज तीन सौ पंद्रह दशमलव पांच ही है, यानी कि जलभराव की स्थिति यहां पर देखने को मिल रही है। बांध पूरी तरह से लबालब नजर आ रहे हैं। तो वहीं पार्वती डैम की अगर बात करें, धौलपुर में ये बांध स्थित है और बांध का गेज दो सौ तेईस दशमलव चार एक मीटर है। वर्तमान गेज की अगर बात करें तो दो सौ तेईस दशमलव चार मीटर ही ये वर्तमान गेज है। गुड़ा डैम की अगर बात करें जो कि बूंदी में स्थित है, बांध का गेज दस दशमलव पांच दो मीटर है और वर्तमान गेज भी दस दशमलव पांच दो मीटर ही है। जवाई बांध जो कि पाली में स्थित है, उसके बांध के गेज की अगर बात करें तो अठारह दशमलव छह सात मीटर है और वर्तमान में गेज चौदह दशमलव नौ मीटर दर्ज किया जा रहा है। सरदार समन पाली में ये बांध स्थित है, जिसके बांध का गेज सात दशमलव छह दो मीटर है और वर्तमान में गेज भी सात दशमलव छह दो मीटर ही है। और जयसमंद जो कि सलूम्बर में ये बांध स्थित है और उसका भी अब लगातार जलभराव की स्थिति इन बांधों में देखने को मिल रही है। और बात अगर जाखम डैम की करें जो कि प्रतापगढ़ में स्थित है, बांध का गेज इकतीस है, वर्तमान गेज उनतीस दशमलव आठ है। तो चलिए अब सीधा आपको सुनाते हैं प्रधानमंत्री मोदी।